Hello my dear student, क्या आप भी इंडिया की टॉप आईआईटी एंड एम्स कॉलेजेस में जाना चाहते हो? तो ये वीडियो मैं केवल आप ही के लिए बना रहा हूँ। इस वीडियो को पूरा देखना, बिकॉज अब स्टूडेंट क्या होते हैं ना कि वीडियो को प्ले तो कर देते हैं बट क्या है थोड़ा सा देख के चले जाते हैं। तो मैं आपको ये प्योर गारंटी लेता हूँ इस चीज की कि आप इस वीडियो को पूरा देखना, यहाँ पर आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगी जो आपने नहीं सीखी है। तो देखिए शुरू करते हैं अपन डायमेंशनल एनालिसिस के बारे में। ये अपना सेकंड वीडियो है Unit and dimension का। तो आज अपन बात करेंगे डायमेंशनल एनालिसिस के बारे में। तो यहाँ पर अपन सबसे पहले ये चेक करेंगे डायमेंशनल एनालिसिस अपन रीड कर रहे हैं तो डायमेंशन होती क्या है, इसकी रिक्वायरमेंट क्यों हुई। तो बात करते हैं डायमेंशन के बारे में। देखो डायमेंशन वो चीज है जो हमें ये बताती है कि कोई भी physical quantity other physical quantity पर किस प्रकार डिपेंड करती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप ले लो फोर्स। फोर्स क्या है? फोर्स एक फिजिकल क्वांटिटी और अपन को पता है फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन होता है। तो अपन को यहाँ पर पता है कि फोर्स की डायमेंशन क्या होती है, M L T minus two. ये क्या होती है? फोर्स की डायमेंशन होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फोर्स की डायमेंशन हमें ये बता रही है कि फोर्स मास के ऊपर किस प्रकार डिपेंड कर रहा है और लेंथ के ऊपर किस प्रकार डिपेंड कर रहा है और टाइम के ऊपर किस प्रकार डिपेंड कर रहा है। तो सिंपल सी बात है, कोई बॉडी है तो उस बॉडी के ऊपर अपन फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो उसके मास के ऊपर फोर्स डिपेंड करेगा कि बॉडी का मास क्या है, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अर्थात हम यहां पर बोल सकते हैं कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी दूसरी फिजिकल क्वांटिटी पर किस प्रकार डिपेंड करती है, इसी को समझने के लिए अपन डायमेंशन की स्टडी करते हैं। देखो यहाँ पर डायमेंशन किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट फाइंड करने में भी अपन को मदद करती है। कैसे? जैसे अपन को पता है कि फोर्स की डायमेंशन ये है तो अपन फोर्स की यूनिट भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? देखिए सिंपल बात। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, एम मास को रिप्रेजेंट कर रहा है तो मास की एसआई यूनिट क्या होती है? केजी अपन को पता है। ये एल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? लेंथ को, तो लेंथ की यहाँ पर होती है एसआई यूनिट मीटर, और ये टी टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है तो यहाँ पर इसकी एसआई यूनिट सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ पर आप सिंपली देख सकते हो डायमेंशन से अपन ने किस प्रकार यूनिट निकाल दी। अब मैं आपको ये बता रहा हूं कि यहाँ पर प्रत्येक डेराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी को सात फंडामेंटल क्वांटिटी के फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए अपन के पास ये फंडामेंटल क्वांटिटीज है तो इसकी डायमेंशन क्या है ये अपन को पता है। देखो मास को अपन एम से रिप्रेजेंट करते हैं, लेंथ को एल से, ये सारी यहाँ पर डायमेंशन अपन ने लिख दी है। ये क्या है? फंडामेंटल क्वांटिटी। और डेराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी होती है ना तो इसके ऊपर डिपेंड करती है, तो इसलिए अपन क्या करते हैं, डेराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी उसका फॉर्मूला इस फंडामेंटल क्वांटिटी के कॉम्बिनेशन के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। फॉर एग्जांपल यहां पर आप स्पीड को दे सकते हो। स्पीड होती क्या है? Distance upon time. तो डिस्टेंस को अपन किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डिस्टेंस क्या है? तो यहाँ पर डिस्टेंस क्या है? लेंथ है, तो इसको अपन एल से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ पर टी क्या है? टाइम, तो इसकी डायमेंशन क्या है? यहाँ पर एल है। तो सिंपल सी बात है, ऐसे हो गया। अब ये ऊपर जाएगा तो टी माइनस का वन हो जाएगा, यहाँ पर इसकी डायमेंशन क्या आ गई? एल टी माइनस वन। तो आप यहाँ पर देख सकते हो स्पीड क्या है, डेराइव्ड क्वांटिटी है। तो सिंपल सी बात है, इसका जो ये डायमेंशनल फॉर्मूला आया ना, किसका कॉम्बिनेशन है? फंडामेंटल क्वांटिटी की जो यहाँ पर डायमेंशन थी ना, उसी का तो कॉम्बिनेशन। तो इसलिए अपन बोलते हैं यहाँ पर कि डेराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी का जो डायमेंशन फॉर्मूला आता है वो फंडामेंटल क्वांटिटी का जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है ना उसके कॉम्बिनेशन के रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पर ये जो डायमेंशनल फॉर्मूला है स्पीड का, ये हमें क्या बता रहा है? ये हमें ये बता रहा है कि लेंथ के साथ यदि लेंथ बढ़ेगी तो किस प्रकार स्पीड बढ़ेगी। इस डायमेंशन फॉर्मूले में अपन देख सकते हैं लेंथ की डायमेंशन क्या है, वन है, और यहाँ पर टाइम की डायमेंशन क्या है, माइनस वन, और यहाँ पर मास नहीं है, इसका मतलब मास के ऊपर ये स्पीड डिपेंड नहीं करती है। इसका मतलब मास की डायमेंशन क्या है यहाँ पर, जीरो है। यहाँ पर स्पीड डिपेंड ही नहीं करती है मास के ऊपर, इसलिए मास की डायमेंशन जीरो। किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को डायमेंशन की टर्म में एक्सप्रेस करना ही डायमेंशनल फॉर्मूला कहलाता है। और अपन क्या करेंगे, यहाँ पर डायमेंशन के कुछ रूल है ना, वो अपन देखते हैं। यहाँ पर पहला रूल ये होता है कि किन्हीं भी दो डायमेंशन को अपन जोड़ नहीं सकते हैं जब तक दोनों डायमेंशन सेम ना हो। और दूसरा रूल ये है कि किन्हीं भी दो डायमेंशन को घटाया नहीं जा सकता है जब तक दोनों डायमेंशन समान ना हो जाए। अब देखो ये दोनों अलग अलग है तो इन दोनों को मैं जोड़ नहीं सकता हूं और न ही इन दोनों को घटा सकता हूं, because अब ये दोनों अलग अलग है। यदि दोनों सेम होते ना, ये यहाँ पर ये है और इसको अपन प्लस कर सकते हैं, यहाँ पर यदि ये एम हो तो यहाँ पर देखो M L T minus two, यहाँ पर भी M L T minus two. अब अपन इन दोनों को जोड़ देते हैं तो यहाँ पर ये ट्वाइस ऑफ हो जाता है, बट यहाँ पर ये दोनों अलग अलग है तो उसको जोड़ा नहीं जा सकता। थर्ड रूल ये है कि यहाँ पर किन्हीं भी दो डायमेंशन को अपन मल्टीप्लाई कर सकते हैं, भले ही वो अलग हो या सेम हो। देखो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा एक्चुअली में, यहाँ पर देखो एम की पावर एक है, यहाँ पर एम नहीं है, इसका मतलब एम की पावर जीरो है, तो सिंपल सी बात ये एम की पावर एक एज it is आ जाएगा, राइट है। उसके बाद यहाँ पर आप चेक कर सकते हो एल की पावर वन है, यहाँ पर भी वन है, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई होगा तो एक्चुअली में क्या होगा, यहाँ पर एल की पावर एक है और यहाँ पर भी एक है, तो एक और एक यहाँ पर दो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर टी की पावर देखो माइनस दो माइनस दो दोनों जुड़ जाएंगे तो यहाँ पर टी की पावर माइनस का चार आ जाएगा। तो फाइनली डायमेंशन क्या आ गई अपन के पास, ये आ गई। अब यहाँ पर चौथा रूल ये बोलता है कि यहाँ पर किन्हीं भी दो डायमेंशन को अपन डिवाइड कर सकते हैं, भले ही वो सेम हो या डिफरेंट हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर अपन डिवाइड कैसे करते हैं, सिंपल सी बात है, यदि आपको डिवाइड करना नहीं आया तो क्या करना है, सबसे पहला ऊपर वाला पार्ट सेम लिख देना आपको, यहाँ पर एल टी माइनस का टू, ऊपर वाला पार्ट मैंने सेम लिख दिया, और नीचे वाले पार्ट में क्या करना है, जब ये ऊपर आएगा तो उस पर जो ये प्लस का है तो माइनस का कर देना है, माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा। तो यहाँ पर ये सिंपल हो जाएगा एल माइनस वन, क्यों, क्योंकि ऊपर आया तो पहले पावर वन थी तो अब यहाँ पर माइनस वन हो गया, अब यहाँ पर ऊपर आएगा तो टी की पावर टू हो जाएगा। अब यहाँ पर आप सिंपल यहाँ पर दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो कैसे आएगा, एम यहाँ पर नहीं है तो एम की पावर एक आ जाएगा, और यहाँ पर एल की पावर वन है, यहाँ पर एल की पावर माइनस वन है, दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पर वन माइनस वन क्या जीरो हो जाएगा, तो एल की पावर जीरो। और यहाँ पर चेक करें इन दोनों को, टी की पावर क्या हो जाएगी, टी की पावर यहाँ पर माइनस टू प्लस टू, तो यहाँ पर ये भी जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर फाइनली अपन के पास डायमेंशन ये आ गई। तो कुल मिलाकर अपन रूल में ये देखा कि यहाँ पर किन्हीं भी दो डायमेंशन को तब तक जोड़ या नहीं घटा सकते हैं जब तक कि दोनों यहाँ पर सेम ना हो। और तीसरा और चौथा रूल ये बोलता है अपन को कि किन्हीं भी दो डायमेंशन को अपन मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकते हैं, भले ही वो सेम हो या डिफरेंट हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब देखो मैं आपको ये बताता हूँ डायमेंशन को और कहां पर यूज किया जाता है। देखो फिजिक्स में कोई भी कोई भी इक्वेशन होती है ना, उसको अपन चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर वो सही है या नहीं है। डायमेंशन की बेसिस पे कैसे चेक कर सकते हैं, देखो जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पर मोशन की एक इक्वेशन होती है v बराबर u प्लस ए टी, ये आपको पता है। V यहाँ पर क्या है, स्पीड, ये भी क्या है, u स्पीड है, यहाँ पर a acceleration है, ये टाइम है। तो सिंपल सी बात है, v स्पीड है तो स्पीड की डायमेंशन क्या होती है, L T माइनस वन बराबर u क्या है, ये भी स्पीड है, इसकी डायमेंशन क्या होती है, L T माइनस वन। और यहाँ पर a क्या है, acceleration है, इसकी डायमेंशन क्या होती है, L T माइनस का टू, और यहाँ पर t क्या है, टाइम है, तो इसकी डायमेंशन क्या होती है, t की पावर वन। अब देखो सिंपल सी बात है, मैंने आपको बताया था यहाँ पर डायमेंशन को मल्टीप्लाई किया जा सकता है। तो यहाँ पर क्या होगा, L की पावर एक है, यहाँ पर L नहीं है तो यहाँ पर हो जाएगा L और t की पावर माइनस टू है, यहाँ पर t की पावर एक है, दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पर t की पावर माइनस वन आ जाएगा। अब देखो सारी डायमेंशन देखो सेम आ रही है, तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों डायमेंशन सेम है, इसका मतलब ये इक्वेशन करेक्ट है।